मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. विधायक जितेंद्र आव्हाड का पुतला जुमा की नमाज के बाद जलाने की चेतावनी दी गई है। मुम्ब्रा में समाजवादी पार्टी ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि कल जुमा की नमाज के बाद कलवा मुम्ब्रा विधायक जितेंद्र आव्हाड का पुतला समाजवादी पार्टी ऑफिस के सामने ही जलाया जाएगा। स्थानीय सपा नेता कलीम जमई और सैयद बादशाह का कहना है कि औरंगजेब रहमतुल्लाह अलैह पर टिप्पणी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। जितेंद्र आव्हाड के खिलाफ आज शाम को वो वर्तक नगर पुलिस स्टेशन जाकर एफ I R दर्ज करने की मांग करेंगे। अगर एफ I R दर्ज नहीं हुआ तो कल जुमा की नमाज के बाद विरोध प्रदर्शन होगा और पुतला भी जलाया जाएगा। प्रेस कॉन्फ्रेंस में सपा के कलवा मुम्ब्रा अध्यक्ष कलीम जमई और ठाणे जिला अध्यक्ष बादशाह सैयद ने क्या कुछ कहा है, आपको सुनाते हैं।
कलीम भाई, क्या कहेंगे आज जो पत्रकार परिषद का आयोजन किया गया है, क्या मकसद है इसे?
जी, अभी कुछ दिन पहले हमारे विधायक श्री jitendra awhad जी ने औरंगजेब अलैहि रहमा के बारे में कुछ उल्टी टिप्पणी कर दिया। मैं तो कहता हूँ बिल्कुल गलत, उसका उल्टा बोल दिया है कि वो एक क्रूर शासक थे, जालिम बादशाह थे, उन्होंने अपने पिताजी को मरवाया, उन्होंने अपने भाई को मरवाया, उन्होंने ये किया और वो किया। जबकि मैं ये आपको बता देना चाहता हूँ, वो अगर हिस्ट्री के स्टूडेंट हैं तो मैंने भी मेडिवल इंडिया से स्पेशलाइजेशन किया है, मैं हिस्ट्री किया है, और ये बिल्कुल उसका अलग बोल रहे हैं, गलत बोल रहे हैं। और उनका जो स्टेटमेंट है, वो जो भी उन्होंने कहा है, हम उसकी पूरे स्टेटमेंट की निंदा करते हैं, मजम्मत करते हैं समाजवादी पार्टी की तरफ से, और उनसे कहते हैं कि वो अगर यहाँ से विधायक हैं, अगर वो मुसलमान शासक समझ करके उसके बारे में बोल रहे हैं, जबकि इसकी इसका सच्चाई से कोई संबंध नहीं है, तो जो उनके वोटर्स हैं, जिन लोगों ने उनको विधायक बनाया वोट दे करके, उन लोगों से उनको माफ़ी मांगना चाहिए। और अगर इस देश के इस विधायक हैं तो उनको बजाय इसके कि कम्युनल और एक तरफा बात करने के, तो वो पूरे देश से उनको माफ़ी मांगना चाहिए कि इस तरह की बात वो भड़का करके कह करके दूसरे लोगों के दिलों को नुकसान, ठेस ना पहुंचाए। यही मैं उनसे कहना चाहता हूं। और मैं ये भी मांग करता हूं कि अगर इस तरह की बात वो बराबर भड़काऊ भाषण और गलत तरह की बयानबाजी करते रहे हैं और अब पूर्व में किया है और आ, आज भी कर रहे हैं, लगातार करते जा रहे हैं, तो इसके खिलाफ हमारी पार्टी वर्ता पुलिस स्टेशन है, वर्तक पुलिस स्टेशन में उनके खिलाफ एफ I R करने के लिए भी हम एप्लीकेशन देने जा रहे हैं कि उनके खिलाफ
वर्तक वर्तक पुलिस
अभी देने जा रहे हैं या देंगे?
कानूनी कार्रवाई जी अभी हम देने जा रहे हैं।
देने जा रहे हैं।
बुलाने का रीज़न ये है कि जो आव्हाड साहब ने जो इतना गया गलत बयानबाजी की औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह के बारे में, उसकी समाजवादी पार्टी घोर निंदा करती है।
अभी हम लोग जाएंगे, आप अब आपसे जब हो जाएगा तो हम लोग वर्तक पुलिस स्टेशन जाएंगे और उसके खिलाफ कंप्लेंट करेंगे, आव्हाड साहब के खिलाफ क्या एफ I R होना चाहिए। अगर कुछ सही चीज़ें नहीं रही तो समाजवादी पार्टी कल जुम्मा बाद आव्हाड साहब का यहाँ पे समाजवादी पार्टी ऑफिस के बाहर पुतला फूकेगी,
जब विरोध प्रदर्शन करेंगे।
विरोध प्रदर्शन करेंगे हम लोग, पुतला भी फूकेंगे, क्योंकि ये इनका आए दिन का यही हो रहा है मुसलमानों के खिलाफ। क्या ये हिंदू मुसलमान कराना चाहते हैं मुम्ब्रा शहर में? इसी वजह से हम लोग कल जो भी होगा
तो जुमा बाद आपका मतलब विरोध प्रदर्शन रहेगा, अब पुतला भी जलाने की बात कर रहे हैं
जी, जुमाबाद जुमाबाद पुतला पुतला भी जलाएंगे और विरोध प्रदर्शन प्रदर्शन भी करेंगे और इनके इन आव्हाड साहब के खिलाफ एफ I R होनी चाहिए। इनको बारे में उन, उनको कुछ एहतियात ही नहीं मालूम है।
तो अभी एफ I R होनी चाहिए, लेकिन आप लोग तो अभी ना वर्तक नगर पुलिस स्टेशन गए, ना अभी कुछ लेटर दिए, अभी जाने वाले हैं आप लोग।
अभी जाएंगे हम लोग और वहाँ से हम लोग को एफ I R नहीं कराएंगे, एफ I R नहीं होगी वहाँ पे।
नहीं लेंगे तो पुतला फूक करके अपना विरोध
हाँ,
अगर एफ I R नहीं लेंगे तो हम लोग यहाँ पे विरोध प्रदर्शन करेंगे और आव्हाड साहब का पुतला फूकेंगे।
करेंगे।
और एफ I R हो गई तो
तो फिर गिरफ्तार करें, गिरफ्तार होना गिरफ्तारी होना चाहिए आव्हाड साहब की,
हो गई तो गिरफ्तारी की मांग करेंगे, कार्रवाई हो तुरंत।
मतलब अगर एफ I R हो गया तो आप विरोध प्रदर्शन कैंसिल कर देंगे जो पुतला जला।
कैंसिल कर देंगे। हाँ, अगर हो गई तो ठीक है, अगर नहीं होगी तो हमको कुछ करना पड़ेगा यहाँ पे।
जी, अगर हो गई तो ठीक है, कार्रवाई करवाओ।
माना जा रहा है कि पिछले काफ़ी दिनों से मुम्ब्रा कौसा में राजनीतिक उथल पुथल जो चालू है, उसी के चलते जितनी भी मुम्ब्रा कौसा में एम एल ए jitendra awhad के ऑपोजिशन की पार्टियां हैं, तमाम पार्टियों के कार्यकर्ता और पदाधिकारियों ने खुलेआम ऑन कैमरा आकर kalwa mumbra विधायक जितेंद्र आव्हाड के खिलाफ हर मामले में आवाज़ उठाना शुरू की है, तो इसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
कभी आव्हाड साहब कुरान शरीफ उठा के आ, कस्में खाने लगते हैं, क्या मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। कुरान शरीफ पढ़ने के लिए दिए गया है, नहीं तुम्हारे कस्में खाने के लिए। हम मुसलमान हैं, हम लोग कसम नहीं खाते। कुरान शरीफ पढ़ने के लिए दिया गया है क्या फिर उनकी कस्में खाने के लिए दिया गया है? तो ये सब जो शहर में हो रहा है, ये जो कस्में खाई जा रही है और फिर ये जो टिप्पणी कर रहे हैं औरंगजेब रहमतुल्लाह अलैह के बारे में, तो इसकी समाजवादी पार्टी घोर निंदा करती है।